मित्रों, मैसूर कर्नाटक के रहने वाले योगीराज अपने पिता योगीराज और दादा बसवन्ना शिल्पी से बहुत अधिक प्रभावित थे। अरुण बचपन से ही कला के प्रेमी रहे हैं। इससे अलग उन्होंने कुछ सालों तक कॉरपोरेट क्षेत्र में भी कम किया था, लेकिन उनकी प्रतिभा ने उन्हें वापस कला के क्षेत्र में खींच लाई। उनके अभूतपूर्व कार्यों को मान्यता देते हुए उन्हें साल 2014 में दक्षिण भारत का युवा प्रतिभा पुरस्कार दिया गया था। दिल्ली के इंडिया गेट पर लेगे स्वतंत्रता सेनानी सुभाष चंद्र बोस की 28 फीट की मूर्ति का निर्माण उन्होंने ही किया था। वहीं केदारनाथ उत्तराखंड के लिए 12 फीट की आदि शंकराचार्य की मूर्ति को भी उन्होंने ही तराशा था। साथ ही उन्होंने श्री रामकृष्ण परमहंस की भारत की सबसे बड़ी 10 फीट की मूर्ति को उन्होंने ही आकार दिया था। इसके साथ ही अयोध्या मंदिर एम लगी भगवान राम की मूर्ति भी अरुण योगी राज ने बनाई। ayodhya में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह के बाद मूर्तिकार अरुण योगीराज बेंगलुरु लौट चुके हैं। उन्होंने एक इंटरव्यू में रामलला की मूर्ति को लेकर अपना अनुभव शेयर किया। उन्होंने बताया कि जिस मूर्ति को उन्होंने महीनों में तैयार किया, ayodhya में रहकर पूरी व्यवस्था देखी, उसी को जब उन्होंने गर्भगृह में प्राण प्रतिष्ठा के बाद देखा तो महसूस हुआ कि अंदर जाते ही भगवान चेंज हो गए। अरुण योगीराज ने कहा, मैं दस दिन से वहीं था। प्रतिष्ठा होने के बाद, अलंकार होने के बाद मैं किनारे बैठा था। मैंने देखा तो लगा ये मेरा काम नहीं है। अंदर जाते ही भगवान बहुत चेंज हो गए। मेरे साथ दो तीन लोग बैठे थे, उनसे मैंने शेयर किया कि ये बहुत अलग दिख रहे हैं, पता नहीं ये मेरा काम नहीं हो सकता। कर्नाटक के रहने वाले शिल्पकार अरुण योगी राज ने एक ईश्वरीय किस्सा बताया। कहा कि जब वह मूर्ति तराशने का काम करते थे तब हर दिन शाम चार से पाँच बजे एक बंदर आ जाता था। फिर कुछ ठंड के कारण हमने कार्यशाला को तिरपाल से ढक दिया तो वो बंदर बाहर आया और जोर जोर से खटखटाने लगता था। ये बंदर हर रोज शाम चार से पाँच बजे के बीच आ जाता था। शायद वह बंदर हनुमान जी ही थे जिनका प्रभु श्री राम को देखने को मन हो। मैंने ये बात चंपत राय को भी बताई थी। वहीं सैकड़ों मूर्तियों को आकार देने वाले अरुण योगीराज रामलला के चेहरे और नेत्रों को रूप देने के पहले काफी सशंकित भी थे, क्योंकि उनका मानना था कि यह मूर्ति पूरे देश और दुनिया के लिए पूजनीय होगी। ऐसे में बालक राम के मुख को आकार देने को लेकर मन में थोड़ा था भय भी था, लेकिन अचानक दीपावली के समय उन्होंने ayodhya में प्रभु राम का रूप धरकर आए बालकों को देखा और वहीं से भगवान के बालक स्वरूप को गढ़ दिया और सामने आया चमकता आभामंडल, दिव्य दृष्टि और मुस्कुराता हुआ मुख। दोस्तों, आज।